आज मैं आप लोग के लेकर आई हूँ बैगन की सिंपल सब्जी की रेसिपी इस सब्जी की खास बात यह है कि इसे बनाने के लिए नहीं आपको लहसन अद्रग प्यास टमाटर किसी सी उसकी जुज़त नहीं है और मात्र 8-10 मिनट में आप इसे बना के तियार कर लेंगे अग से पहले देख सकें सब्जी बनाने के लिए यहां पर मैंने 400 गराम प्रख्रांइग师 और यह सफीद डिया है यहां पर मैंने चाहे तो आप जो परपल वाला बैगन होता है ना उसका भी इस्तमाल कर सकते हैं और बैगन को मैंने बीज से काट लिया है और इसका जो डंडी वाला पार्ट है ना उसे हमें नहीं आटाना है इसी के साथ हम जब इस सब्ची को बनाएंगे ना तो स्वाद बहुत अच्छा आएगा इस सब्ची को बनाने के लिए अप ताजा नरम बैगन का इस्तमाल करिएगा क्योंकि उसमें बीज कम होते हैं एक चमक यहां पर आपको डालना है कश्मीडी लाल मिर्ची पाउडर और एक चौथाई के करीब यहां पर हम नमक डालेंगे और डाल के इस प्रकार से हम टॉस करते हुए इसे मिक्स कर लेंगे ताकि नमक और मिर्ची की जो कोटिंग है वो बैगन के ऊपर अच्छे से हो जाए मिर्च और नमक बैगन के उपर अच्छे से कोट हो गया है तो इसे रख देते हैं एक तरफ और चलते हैं नेक्स प्रोसेस के लिए कड़ाई में लगभग दो बड़े चम्मे सरसो का तील डाल के उसे अच्छे से गरम कर लेंगे सरसो के तील में यह जो बैगन की सबजी है वो बहुत ही स्वादिश्ट बनती है इस सबजी के खास बात यह है कि इसमें आपको ना ही लैसुन की जोड़त है ना ही प्याज और ना ही टमाटर की जैसे ही तील गरम हो जाए यहां पर आप तरका डाल दें तरके में मैंने यहां पे एक बड़ा चमच लिया है पचफोरन पचफोरन में हमें सौफ जीडा राई अजवाइन मंग्रेल और मेथी के दाने डाले हैं साथी साथ एक चौथाई चमच हिंग डाल दें जैसे ही तरका अच्छे से चटक जाए आप यहां पर बैगन डाल दें बैगन को डाल के अब हम क्या करेंगे कि तेल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तेल में इसे दो से तीन मिनट तक मीडियम आज पर पकाएंगे अगर आप बैचलर है या फिर आपके पास समय कम ह पटा-फट से कुछ तीखा चट-पटा सबजी बना के खाने के इक्छा हो तो आप इस रेसिपी को जरूर ट्रह किज़ेगा मातर दस मिनट में यह बन के तयार हो जाती है तो यहां पर पैगन का कलर चेंज हो गया है इसे मैंने दो-तीन मिनट पका लिया था अब हम गयास का आज धीमा कर देंगे और अब मैं यहां पर डाल रही हूं एक छोटा चम्मच पीसा हुआ सर्सो सर्सो को आप थोड़ा सा तवा पे भूल ले उसके बाद पीसे एक चोथाई चम्मच यहां पर मैं साधा नमक डाल रही हूं एक चोथाई चम्मच यहां पर आप काला नमक ड ड्णिया पौडर हम इसमें थोड़ा सा ज्यादा डालें गीं तो तो देंर, यहां पर अच्छेश से मिक्स कर लेंगे, आगर आप अधार भीसेने करीक on पकने के लिए छोड़ दें, गैस का आच मीडियम जलो के बीच में रखें, तो अब हम यहाँ पे सबजी को खोल के चक कर लेते हैं, और यह देखें कितना लाजवाब दिख रहा है, यह खाने में भी उतना ही जादा स्वाधिस्ट है, आप इसे रोटी, पराठे, चावल किसी के साथ भी सर्फ कर सकते हैं, अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ, आधा चमच, आम के अचार का मसाला, जी हाँ, जरूर डालिएगा टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है, तो बस इसे अच्छे से एक बार और मिला लें, और यह हमारी जटपट बनने वाली सबजी बन के त अब गयास बंद कर देंगे और चलते हैं इस सबजी को फटा फट से सर्फ करने के लिए, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मुझे भी कमेंट करके जरूर बताईएगा, क्योंकि मुझे आपके कमेंट का इंपजार रहता है, आपका बहुत बहुत अधर सपी मंटरा में दवता के लेन गौर प्यार समय बटाएगा, और आपके रहता है, बास।